शहर के सर्वोदय नगर पुरानी पानी टंकी क्षेत्र में नब्बे के दशक में केंद्र सरकार की इंदिरा आवास योजना के तहत सावनेर तहसील द्वारा सैकड़ों जरूरतमंदों को इस योजना के तहत घर और आवासीय पट्टे प्रदान किए गए थे। तभी ये लोग इन स्थानों पर अपने परिवार के साथ रह रहे हैं और रोज मजदूरी कर अपना उदर निर्वाह कर रहे हैं।
लेकिन पिछले कुछ महीनों से मध्य प्रदेश निवासी नियाज मोहम्मद हनीफ, जो कि सर्वोदय नगर से सटे लेआउट मालक है, जो आसपास के इंदिरा आवास धारक गौर गरीबों के घरों में जाकर यह जगह तुरंत खाली करो, नहीं तो बुलडोजर लाकर तोड़ दूंगा, तो किसी को घर जलाने की धमकियां देने लगा, जिससे सर्वोदय नगर वासी गौर गरीबों में भय का वातावरण व्याप्त है। वहीं लेआउट धारक अपने गुर्गों के साथ वहां रह रहे लोगों से मारपीट कर और उनके खिलाफ झूठी रिपोर्टें कर उन्हें झूठे मामलों में फंसाने की साजिशों के साथ ही अब महिलाओं से भी अभद्र व्यवहार करने को उतारू हो रहा है। वहीं सर्वोदय नगर वासियों ने आरोप लगाया है कि लेआउट मालक द्वारा सावनेर पुलिस में दर्ज झूठी रिपोर्ट पर कार्रवाई करने में पुलिस तत्परता दिखा रही है, लेकिन हम गरीबों द्वारा दर्ज सही रिपोर्ट पर उचित कार्रवाई नहीं की जा रही है, जिससे सर्वोदय नगर वासी दहशत के वातावरण में जीवन जीने को मजबूर हैं। सर्वोदय नगर वासियों ने सावनेर थाने में उक्त लेआउट मालक और उसके साथी के खिलाफ उक्त मामलों की लिखित शिकायत दर्ज कराकर न्याय की गुहार लगाई है।
साहब, ये जगह इंदिरा गांधी आवास योजना अंतर्गत मिली हुई है हमारे को, और वो चाह रहा है कि जैसे यहाँ पे वो उत्खनन खनन वगैरह करता है तो कभी लेडीज लोगों को धमकाता है। हम काम धंधे पे जाने के बाद में वो बच्चों को धमकाता है, घर पे आता है, सीधा घर के अंदर में घुसता है, कहाँ है तेरा मर्द, ऐसी अभद्र लैंग्वेज में बात करता है। तो कभी वो एक महिला का हाथ पकड़ा तो वैसी वो महिला भग गई। ये ऐसे साहब, ये गरीबों के गरीबी के ऊपर अत्याचार क्यों कर रहे हैं ये लोग?
मी घरी नव्हते, कामाला गेले होते. आमच्या लेकराला म्हणलं तुझ्या आईबापाला सांगून दे घर खाली करा म्हणून, नाही तर म्हणे मी घासतेल टाकून जाळून देईल म्हणे घर. धमकी दिली आम्हाला बी फोनवर बोलला, आमच्या लेकरापासून फोन नंबर घेऊन.
तलवार घेऊन आमच्या मागे एकशे तीस लोक धावले आणि आमच्या मागे एकशे तीस धावून आम्हाला मारायला धावते, असं करते तसं करते. आम्ही काही असं बोललो नाही. त्याच्या संग मला येते, मला म्हणते का मला तीनशे रुपये स्क्वेअर फीटनं पैसा दे, तो तुझ्या घर मी सोडीन, नाही तर मी बुलडोजर लावून आणून खसून टाकीन. हे आमच्या माझ्या पप्पाला पट्टा भेटला एकोणीस नव्वद एकोणीसशे नव्वदमध्ये माझ्या नावानं पट्टा आहे तो. आमचे म्हणते आमची जमीन आहे, खाली करो साले हो, नहीं तो भगा देंगे यहाँ से.
तुम पुलिस में गए?
हाँ, तो हमारी रिपोर्ट मान्य नहीं करी. हमारे को पुलिस वालों ने धमकाया कि जितना बोलते हैं हम उतनी बात करो, ज़्यादा बात मत करो, ऐसे बोलते पुलिस वाले हमारे को.
चल।
सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।